इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Histo Calamine Lotion त्वचा की विभिन्न एलर्जी संबंधी समस्याओं से जुड़ी खुजली, सूखापन और रैशेज से राहत दिलाता है। यह आपकी त्वचा को हाइड्रेट और मॉइस्चराइज करता है, जिससे आपकी त्वचा हाइड्रेट रहती है। इसका उपयोग कीड़े के काटने, मामूली जलन, कटने और धूप की कालिमा के कारण होने वाले दर्द को अस्थायी रूप से दूर करने के लिए भी किया जाता है। दिन में दो तीन बार या बताए अनुसार लगाएं। Histo Calamine Lotion का इस्तेमाल करने के दो तीन हफ्तों के बाद आप अपनी त्वचा में सुधार देख सकते हैं। यह दवा केवल बाहरी उपयोग के लिए है। अपने चिकित्सक द्वारा सलाह के अनुसार इस दवा का प्रयोग खुराक और अवधि में करें। इसे अच्छी तरह से हिलाएं और समान रूप से क्षेत्र पर लगाएं। Histo Calamine Lotion पांच दवाओं का एक संयोजन है: डिफेनहाइड्रामाइन, एलोवेरा, कैलामाइन, कपूर और ग्लिसरीन, जो त्वचा की एलर्जी की स्थिति का इलाज करते हैं। डिफेनहाइड्रामाइन एक एंटी एलर्जिक है जो एक केमिकल मैसेंजर यानी कि हिस्टामाइन के प्रभाव को रोकने का काम करता है, जिससे त्वचा की एलर्जी के लक्षणों से राहत मिलती है। एलोवेरा एक पौधा है जिसके अर्क नमी को बहाल करके त्वचा पर एक सुरक्षात्मक परत बनाते हैं, जिससे त्वचा हाइड्रेटेड और तरोताजा महसूस करती है। कैलेमाइन और कपूर हल्के कसैले होते हैं जो त्वचा पर हल्की जलन को दूर करने के लिए ठंडक प्रदान करते हैं। ग्लिसरीन एक मॉइस्चराइजर है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।